ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल नेति। मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं जो कि कुंडलिनी जागरण पर आधारित है। उसी विशेष श्रृंखला में आज बात करते हैं कुंडलिनी जागरण और स्वाधिष्ठान चक्र की। कुंडलिनी जागरण का दूसरा महत्वपूर्ण चक्र स्वाधिष्ठान चक्र है। इसे धार्मिक चक्र या उदर चक्र भी कहते हैं। स्वा का अर्थ स्वयं होता है और अधिष्ठान का अर्थ स्थान है। स्वाधिष्ठान चक्र वह जगह है जहां से मानवीय समझ की और मानवीय संवर्धन के दूसरे चरण की शुरुआत होती है। यह चक्र मन का आवास तथा अचेतन मन का घर होता है। यह चक्र नकारात्मक लक्षणों की जानकारी के बाद उसे नष्ट करके व्यक्तित्व के विकास को स्पष्ट करता है। यह चक्र कमल की छह पंखुड़ियों से प्रतीकात्मक रूप से दर्शाया जाता है। इसमें हर पंखुड़ी छह नकारात्मक विशेषताओं का प्रतिनिधित्व करती है। स्वाधिष्ठान चक्र का तत्व जल है। इसका रंग नारंगी है। इसका मंत्र वाम है। स्वाधिष्ठान चक्र टेल बोन पर नाभि केंद्र के बीच तथा रीढ़ की हड्डी के तल में स्थित होता है। स्वाधिष्ठान चक्र मुख्य रूप से लैंगिक तथा प्रजनन अंगों के कार्यों को नियंत्रित करता है। इस चक्र को जागृत करने का सबसे आसान तरीका योग, व्यायाम, दौड़ना, चलना तथा नृत्य करना है। इन अभ्यासों की वजह से मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं और चक्र खुल जाता है। इस स्थान पर छह ध्वनियां वम, भम, मम, यम, रम, लम प्रवाहित होती रहती हैं। इस चक्र का प्रभाव प्रजनन से संबंधित है। स्वाधिष्ठान चक्र का तत्व जल है और यदि इस तत्व में मूलाधार का पृथ्वी तत्व विलीन हो तो कुटुंब बनाने तथा संबंधों की कल्पना की उत्पत्ति आरंभ होने लगती है। स्वाधिष्ठान चक्र के निर्बल एवं खराब होने पर अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे खून की कमी, शुष्क त्वचा, खसरा, मधुमेह, किडनी तथा लीवर के रोग, नपुंसकता या कामुकता की कमी, गुर्दे की समस्याएं या मूत्र संस्थान के रोग। इसके अलावा इस चक्र के कमजोर होने पर मानसिक समस्याएं जैसे शराब की लत, अकेलापन, भय, लालसा, आलस तथा निष्क्रियता भी हो जाती है। स्वाधिष्ठान चक्र का स्वामी बृहस्पति है तथा धनु व मीन राशि होती है। बृहस्पति संतान कारक ग्रह होता है, इसीलिए संतान की उत्पत्ति में इस चक्र की अहम भूमिका रहती है। यदि मनुष्य में बृहस्पति या धनु मीन राशि पीड़ित हो तो इस चक्र संबंधी समस्या उत्पन्न हो सकती है तथा संतान संबंधी कष्ट या बृहस्पति धनु मीन राशि जिस भाव से संबंध बनाती है उस भाव संबंधी अंग में रोग भी हो सकता है। इस चक्र का रक्त वर्ण है। इस चक्र की अधिष्ठात्री देवी साकिनी है। छह बा, भा, मा, या, रा, ला वर्ण दल हैं। इस चक्र के स्वामी देवता विष्णु भगवान हैं। अतः इसके निर्बल होने पर विष्णु भगवान का मनन एवं विष्णु सहस्रनाम का पाठ करना लाभकारी होता है तथा संतान प्राप्ति हेतु गोपाल सहस्त्र नाम का पाठ किया जा सकता है। मित्रों,
हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।